हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका। दोस्तों यदि आपके पास में भी PAN कार्ड है, अगर आपका आधार कार्ड और PAN कार्ड दोनों लिंक नहीं किया हुआ है तो आपको दस हज़ार रुपये तक जुर्माना लग सकता है। किस किस को जुर्माना लग सकता है, किस किस को छूट दिया गया सरकार की तरफ से, पूरा कंप्लीट जानकारी बताने वाला हूँ। साथ ही साथ आप सभी को बताऊँगा कि कैसे आप चेक कर सकते हैं कि आपका PAN कार्ड आधार से लिंक किया हुआ है या फिर नहीं किया हुआ है। करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं, पूरा कंप्लीट प्रोसेस आप सभी को अपने मोबाइल फ़ोन से ही करके दिखाने वाला हूँ, ताकि आप भी अपने मोबाइल फ़ोन से सभी स्टेप को कंप्लीट कर सके। तो इस पूरे वीडियो को एंड तक देखिएगा। मेरा नाम है सुरेश कुमार और आप देख रहे हैं Digitalsmadhan. यदि आपके पास में भी PAN कार्ड है या फिर आपके फैमिली मेम्बर में किसी भी सदस्य के पास में PAN कार्ड है, एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से पहले का PAN कार्ड बना हुआ है, तो PAN कार्ड से आधार कार्ड लिंक करना पड़ेगा। और लिंक करने का प्रोसेस बहुत ही आसान है, आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हैं। बात कर लेते हैं कि किस किस को ये पेनल्टी दस हज़ार रुपये तक का नहीं लगेगा। अगर आप जम्मू कश्मीर से आते हैं, मेघालय से आते हैं, उसके अलावा एन आर आई हैं या फिर आप सीनियर सिटीजन में आते हैं तो आप सभी को ये जो पेनल्टी है इससे आपको छूट दिया गया है, आपको किसी भी तरीके का पेनल्टी नहीं लगेगा। अब बात कर लेते हैं कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से अपने PAN कार्ड और आधार कार्ड का लिंक चेक कर सकते हैं कि आपका लिंक किया हुआ है या फिर नहीं किया हुआ है। तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है या फिर कंप्यूटर में भी चेक करना चाहते हैं तो कंप्यूटर में भी चेक कर सकते हैं। गूगल क्रोम में इनकम टैक्स लिख करके सर्च कर देना। जैसे आप इनकम टैक्स लिख करके सर्च कीजिएगा, यहाँ पे जो फर्स्ट में लिंक दिखाई देगा इसे लिंक के ऊपर में आप सभी को एक बार क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, इस तरीके से इसका इंटरफेस आप सभी को देखने को मिलेगा। आपको काफ़ी सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख रहे हैं वेरीफाई पेन स्टेटस, तो सिंपली आपको यहाँ पे एक बार क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, पेज रिडायरेक्ट करेगा, आप सभी के सामने में एक नया विंडोज आएगा। जो इंटरफेस देख रहे हैं एक दो तीन, यहाँ पे तीन स्टेप में आप अपने आधार और पैन का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना पैन नंबर टैप करना है, जो नाम है वो देना है, डेट ऑफ बर्थ देना है, मोबाइल नंबर देना है। उसके बाद फिर यहाँ पे जो कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर में एक बार क्लिक कर देना है। इसके ऊपर में क्लिक कीजिएगा, आपके दिए गए मोबाइल पे ओ टी पी जाएगा, ओ टी पी यहाँ पे आपको टैप करके वेरीफाई कर लेना है। इस तरीके से नीचे की तरफ आइएगा, एक ऑप्शन दिखाई देगा वैलिडेट का, तो सीधा आपको वैलिडेट के ऊपर में क्लिक कर देना है। सभी स्टेप मेरा कंप्लीट है और यहाँ पे देख रहे हैं PAN is active but details are not as per PAN. तो यहाँ पे जो भी हम नाम दिए या फिर डेट ऑफ बर्थ दी उसमें कुछ भी मिसिंग है, मेरा PAN कार्ड एक्टिवेट है। इस तरीके से यदि आपको मैसेज दिखाई दे रहा है तो आपका पेन एकदम एक्टिवेट है, किसी भी तरीके का आपको इसमें लिंक करने का ज़रूरत नहीं होगा। यदि यहाँ पे नोट लिंक का मैसेज दिखाई दे रहा है तो आप किस तरीके से लिंक कर सकते हैं। इसी वेबसाइट पे आपको अपने मोबाइल फ़ोन में या फिर कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद इनकम टैक्स लिख करके सर्च कर देना। सर्च करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से पेज पर थोड़ा सा नीचे की तरफ आइएगा, यहाँ पे आप सभी को काफ़ी सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। एक ऑप्शन दिखाई देगा link आधार का, तो सीधा आपको यहाँ पे एक बार क्लिक कर देना। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा इस तरीके से थोड़ा सा आपको इंतजार करना है, नया पेज आप सभी के सामने में आएगा। इस तरीके से यहाँ पे इसमें भी तीन स्टेप में आप अपने आधार और PAN कार्ड को जोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे जो डिटेल्स लिखा हुआ है ये समझने के लिए आप इसको हिंदी में कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट के ऊपर में क्लिक कर देना है। थ्री डॉट के ऊपर में क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन दिखाई देगा ट्रांसलेट का, तो सीधा आपको ट्रांसलेट के ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे आप ट्रांसलेट के ऊपर में क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे आपको पूरा डिटेल्स यहाँ पे देख रहे देखने को मिल रहा है। जिन करदाताओं को एक जुलाई दो हज़ार सत्रह तक पैन आवंटित किया गया है और उन्हें लिंकिंग से छूट नहीं मिली है, उन्हें पैन आधार लिंकेज अनुरोध प्रस्तुत करने के लिए एक हज़ार रुपये का गैर वापसी शुल्क देना होगा। यदि तीस जून दो हज़ार तेईस तक लिंकिंग नहीं की जाती है तो, तो एक जुलाई दो हज़ार तेईस से पैन निष्क्रिय के रूप में चिन्हित किया जाएगा। कृपया आधार pan linking अनुरोध प्रस्तुत करने के लिए ई पे टैक्स के माध्यम से एक हज़ार रुपये लागू सेवा वापसी योग्य शुल्क का भुगतान करें। कि यदि आपका PAN कार्ड एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से पहले का बना हुआ है या फिर उस डेट तक का बना हुआ है और अगर अभी तक ने आपने अपने पैन कार्ड में आधार नंबर नहीं जोड़ा है, क्योंकि अभी जो भी पैन कार्ड बन रहा है तो आधार नंबर से ही बनता है। पहले क्या होता था कि पहचान पत्र से बन जाता था, तो अभी जो भी बन रहा है वो ऑलरेडी लिंक रहता है पहले से। जो पुराना है उसमें आपको दिक्कत है, लेकिन पुराने पैन कार्ड को लिंक कीजिएगा तो इसके लिए आपको एक हज़ार रुपये का चालान ऑनलाइन पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे यदि आप करना चाहते हो तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना पैन नंबर देना है, आधार नंबर देना है। पैन नंबर आधार नंबर देने के बाद फिर इस तरीके से यहाँ पे आपको मान्य के ऊपर में क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर आपको ओ टी पी वेरीफाई करना है। ओ टी पी वेरीफाई करने के बाद आपको एक हज़ार रुपये का ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा, तब आपका पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक हो पाएगा। ये प्रोसेस को हम पूरा कंप्लीट नहीं करवा पाएंगे क्योंकि हमारे पास में जो भी पैन कार्ड है वो नया वाला है, पुराना वाला कोई भी पैन कार्ड नहीं है। उम्मीद करता हूँ आप सभी को मैं सही तरीके से समझा पाया कि पैन कार्ड यदि आपके पास में है एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से पहले का पैन कार्ड बना हुआ है या फिर उस डेट का बना हुआ है, अगर आपके पैन कार्ड में आधार नंबर लिंक नहीं किया हो तो आपको किस तरीके से लिंक करना है, कैसे स्टेटस चेक करना है। यदि ये जानकारी आप सभी के काम का हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो में जो भी जानकारी दी उसके अलावा और भी कुछ जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। मेरा नाम है सुरेश कुमार और आप देख रहे थे Digitalsmadhan। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।